पूराने दिनों को याद करते हुए बहुत सारी खास बाते बताई एक दूसरी की दोस्ती के नाम पर गौरों ने बताया कि मैं मोहिना को बहुत लंबे समय से जानता हूँ मैंने इनके डान्स को फॉलो किया मैंने इनका छलक दिखला जा भी देखा था मुझे कभी नहीं लगा था कि आगे चलकर हम कभी साथ में काम करेंगे जब ये रिष्टा के सेट पर हम पहुचे थे तो मुझे पता चला कि मोहिना नाम की लड़की शो में कीरती का करदार निभा रही है मुझे ये नहीं पता था कि ये वही मोहिना है जिसका डान्स शो मैंने देखा था शो में में मेरा एक entry scene था traffic jam वाला जिसमें बहुत कम लोग थे तब मैंने इनने देखा तो मुझे लगा कि ये तो वहीं मोहिना है तो मुझे fan moment feel हुआ, शो में मेरी वो बहन बनी थी और मैं बहुत ज़दा excited था और वही मोहिना ने कहा कि मैंने जब गौरो का scene करते हुए देखा था पहली बार उने तो लगा कि कोई तोड़ actor आया है मुझे तुरन थी गौरो के लिए respect आ गई, बहुत कम लोग होते हैं जिनने पहली बार देखते ही आपके मन में respect आ जाती है आगे मोहिना ने कहा कि इसके बाद हमारी अच्छी दोस्ती हो गई थी, set पर हम friends बने थे लेकिन जिगरी वारी जो दोस्ती हुई थी वो grease में हुई थी, grease में हमने बहुत मस्ती की, हम बहुत गब लड़ाते थे इसके अलामा मोहिना ने बताया कि set पर गौरो उनका make-up चोरी कर लेते थे, इस पर गौरो ने कहा चुराता नहीं था, कभी-कभी use कर लेता था मोहिना ने ये भी बताया कि गौरो जब सो जाता था तो उसे उठाना बहुत मुश्किल हो जाता है उसको call पर call करते रहो पर वो कभी नहीं उठाएगा इस पर गौरो ने कहा कि जब भी सोता हूँ तो मैं phone silent पर कर देता हूँ हम आपको बता दें कि मोहिना ये रिष्टा क्या कहलाता है मैं केरती और गौरो शुभम के करदार में नजर आये थे दोनों भाई बहन थे, रेल लाइफ में दोनों एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त हैं आपको वो बात यादी होगी जब मोहिना को करोना पॉस्टिव निकली थी, उनकी पूरी फैमिली करोना पॉस्टिव थी हॉस्पिटल में थे और जिस दिन वो ठीक हुई थी, उन्होंने ये बात अपने सोशल मेडिया पर डाली उसी दिन गौरो और उनका चैट सबसे ज़ादा वाइरल हुआ था उनकी बस्ती, उनकी बाते ऐसा लगता था कि शायद इसी को दोस्ती कहते हैं